सर्दियाँ आते ही शुरू हो जाती हैं बहुत सारे स्किन प्रॉब्लम्स भी, जिसमें से एक मेन और कॉमन स्किन प्रॉब्लम होती है, वो होती है स्किन ड्राइनेस की। चाहे गर्मियों में आपकी स्किन कितनी भी ज़्यादा ऑयली हो, लेकिन जैसे ही सर्दियाँ आती हैं आपकी स्किन भी ड्राई होना शुरू हो जाती है। हेलो एवरीबॉडी, मैं हूं आरती चौबे और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्किन ड्राइनेस के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे स्किन ड्राइनेस के रीजन के बारे में, देन उसके बाद हम बात करेंगे कुछ ऐसी गलतियों के बारे में जो हम करते हैं जिससे कि हमारी स्किन और ज़्यादा ड्राई होती चली जाती है। फिर उसके बाद हम बात करेंगे कुछ टिप्स के बारे में जिसको फॉलो करके आप अपने स्किन को काफ़ी लंबे समय तक हाइड्रेट, मॉइस्चराइज्ड और नरिश्ड रख सकते हो। सबसे पहले अगर हम बात करें रीजन्स की, तो जो मेन रीजन होता है कि सर्दियों में जो हमारी स्किन ड्राई हो जाती है वो होती है हवाओं से। जैसे ही सर्दियाँ आती है वैसे ही जो हवाएं होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा रूखी सूखी सी हो जाती हैं, उनमें नमी की मात्रा काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है, जिसकी वजह से जब हवाएं हमारे स्किन से टकराती हैं तो वो हमारे स्किन के मॉइस्चर को लेके उड़ जाती हैं। जैसे ही हमारे स्किन का मॉइस्चर लेके हवाएं उड़ जाती हैं, हमारा स्किन ड्राई हो जाता है और फटना शुरू हो जाता है। दूसरा रीज़न होता है वो होता है कि हम पानी ज़्यादा नहीं पीते। गर्मियों में तो हम चार से पाँच लीटर तक पानी आराम से पी जाते हैं, लेकिन जैसे ही सर्दियाँ आती हैं हम पानी पीना बहुत ज़्यादा कम कर देते हैं। इससे क्या होता है, इससे हमारे शरीर अंदर से हाइड्रेट नहीं रहती और जब हमारे शरीर अंदर से हाइड्रेट नहीं है तो इससे और जल्दी हमारी स्किन जो होती है वो ड्राई हो जाती है। दूसरी गलती हम लोग क्या करते हैं, जो बॉडी वॉश, जो फेस वॉश, जो सोप हम लोग गर्मियों में यूज करते हैं वही हम सर्दियों के लिए भी यूज करने लग जाते हैं। हालांकि ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आप हर एक मौसम में, गर्मी में, सर्दी में अलग-अलग सोप्स का यूज करें, बट अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आपको इतना ध्यान रखना चाहिए कि आप जो सर्दी में जो भी फेस वॉश यूज करते हैं, जो भी बॉडी वॉश यूज करते हैं, उसमें ग्लिसरीन की मात्रा ज़्यादा हो या ऐसे इंग्रेडिएंट्स ज़्यादा हो जो आपके शरीर को मॉइस्चराइज्ड रख सके, आपके ऑयल बैलेंस को ज़्यादा इफेक्ट ना पहुँचाए, ज़्यादा असर ना पहुँचाए, जिससे क्या होगा, आपकी स्किन कम ड्राई होगी। तीसरी गलती हम लोग क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा सोप का यूज करना, बहुत ज़्यादा बॉडी वॉश का यूज करना। कुछ लोग होते हैं उनकी आदत होती है जितनी बार फेस वॉश करेंगे उतनी बार फेस वॉश से ही मुंह धुलना है, उतनी बार हाथ में साबुन ही लगाना है। ऐसा अगर आप लोग करते हैं तो इससे दो चीज़ें होती हैं, एक तो बहुत ज़्यादा केमिकल्स हमारी स्किन के अंदर जाता है और दूसरा जो होता है, जो साबुन होती है हम बार बार जब यूज करते हैं तो वो हमारे स्किन के ऑयल को एकदम शरीर से निकाल देती हैं, जिससे कि हमारी स्किन काफ़ी ज़्यादा सूखी हो जाती है, काफ़ी ज़्यादा रूखी सूखी और ड्राई हो जाती है। और चौथी गलती हम लोग क्या करते हैं, नहा के आने के बाद कोई भी बॉडी लोशन या कोई भी मॉइस्चराइज़र, ऑयल यूज नहीं करते अपने स्किन पे, जिससे हमारी स्किन काफ़ी ज़्यादा रूखी सूखी हो जाती है। इसका मेन रीज़न होता है कि जब हम नहाने जाते हैं तो हमारा जो नेचुरल ऑयल होता है, जो हमारे स्किन का ऑयल होता है, वो धुल जाता है। जो हमारी स्किन होती है उसके ऊपर के लेयर को हम एपिडर्मिस बोलते हैं और हमारी स्किन के अंदर बहुत सारी ग्लैंड्स होती हैं, ऑयल ग्लैंड्स होती हैं, जो कि ऑयली सबस्टेंस प्रोड्यूस करती हैं।
जो कि होता है हमारे स्किन का ऑयल, जिसे हम बोलते हैं सीबम। और जब हम नहाने जाते हैं तो पानी की वजह से, साबुन की वजह से वो सीबम हमारे स्किन से धुल जाता है और हमारे स्किन का ऑयल तो निकल जाता है। तब नहाने के बाद हमें ज़रूरत होती है कोई बाहर से मॉइस्चराइज़र लगाने की, ऑयल लगाने की या फिर बॉडी लोशन लगाने की। अगर आप नहीं लगाते हैं तो उससे स्किन काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट उस पर पड़ता है और ड्राई हो जाती है हमारी स्किन। अब हम बात करते हैं कुछ टिप्स के बारे में जिसको अपना के आप अपने स्किन को काफ़ी लंबे समय तक मॉइस्चराइज्ड रख सकते हो, चाहे आपकी कितनी भी dry skin है। अगर आप इसे ट्राई करते हो तो आप अपने स्किन को काफ़ी लंबे समय तक के लिए नरिश्ड और मॉइस्चराइज्ड रख सकते हैं। जब आप नहा के आते हो, जो अपना रेगुलर बॉडी लोशन आप यूज करते हो उसमें थोड़ा सा ऑयल मिक्स कर दो। ऑयल मिक्स करने के बाद आप उसे सेक करके रख दो। फिर जब भी आप नहा के आते हो आप उस बॉडी लोशन का यूज करें। आप कोकोनट ऑयल मिक्स कर सकते हैं, ऑलिव ऑयल मिक्स कर सकते हैं, आलमंड ऑयल मिक्स कर सकते हैं। इससे क्या होगा, वो आपके जो बॉडी लोशन होता है उसके मॉइस्चराइजर मॉइस्चराइजिंग पावर को, उसके मॉइस्चराइजिंग पावर को और ज़्यादा इन्हेंस कर देता है। तो इससे जो हमारी स्किन होती है वो काफ़ी लंबे समय तक मॉइस्चराइज्ड रहती है। लेकिन अगर इसके बाद भी आपकी स्किन ड्राई हो जाती है तो आपको क्या करना है, जब भी आप नहा के आते हो ना तो आप अपनी स्किन को ड्राई कर लो, किसी कपड़े से पोंछ के सुखा लो। ध्यान रखिए कि आप स्किन को बिल्कुल भी ज़्यादा ड्राई ना होने दें, एकदम ज़्यादा ड्राई ना होने दें। जब वो हल्की हल्की नमी रहे, पानी की हल्की हल्की नमी रहे, तभी आपको उस पर ग्लिसरीन अप्लाई कर लेना है। ग्लिसरीन जो इजीली कहीं पे भी मिल जाता है और dry skin के लिए तो एक रामबाण इलाज होता है। ये आपके स्किन को रिपेयर करने का भी काम करता है और मॉइस्चराइज्ड रखने का भी काम करता है। तो आप ग्लिसरीन अप्लाई कर लें, देन उसके बाद जिस बॉडी लोशन में आपने ऑयल मिक्स करके रखा है आप उसे अप्लाई कर लें। इससे आपकी स्किन काफ़ी लंबे समय तक मॉइस्चराइज्ड रहेगी। लेकिन अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है और उसके बाद भी आपको ऐसा लगता है कि ड्राई है अभी हमारे स्किन, तो आपको क्या करना है, आपको नहाने से पहले ही दो चार मिनट पहले, पाँच मिनट पहले कोई भी ऑयल अपने बॉडी पे यूज कर लें जो यूज करते हैं, और फिर उसके बाद नहाने जाएं। इससे क्या होगा, जब आप नहाने जाते हो तो जो आपका सीबम धुल जाता है, जो आपके स्किन का ऑयल धुल जाता है वो बचा रह जाता है, क्योंकि जो हम बाहर से ऑयल अप्लाई करते हैं नहाते समय वही ऑयल हमारे स्किन से निकल जाता है और जो हमारा नेचुरल ऑयल होता है वो बचा रह जाता है हमारे स्किन में। फिर आप उसके बाद स्किन को पोंछें, सुखा लें और फिर ग्लिसरीन और बॉडी लोशन यूज कर लें। अगर आप ग्लिसरीन बॉडी लोशन को अलग-अलग यूज नहीं करना चाहते तो तेल के साथ ही ग्लिसरीन को अपने बॉडी लोशन में मिक्स कर सकते हैं। इससे नहाने के बाद और सोने से पहले कम से कम उन एरिया पे तो ज़रूर लगा लें जो एक्सपोज्ड रहते हैं, जैसे हमारे हाथ, पैर, नेक, इन एरिया पे ज़रूर लगा लें, या फिर जहाँ पे ज़्यादा dry skin है आप वहाँ पे यूज कर सकते हैं। इससे आपकी स्किन काफ़ी लंबे समय तक के लिए मॉइस्चराइज्ड रहेगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।